हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, बिहार वालों के लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है, बिल्कुल नई अपडेट है, ऑफिशियल नोटिस भी आ चुकी है और इस ऑफिशियल नोटिस के बारे में भी हम आपको जानकारी देने वाले हैं। जैसा कि आपको बता दें, बिहार के जो है स्वास्थ्य विभाग की तरफ से, यानी कि बिहार के हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से अभी जो है 26 अगस्त की डेट में जो है एक न्यूज़पेपर निकल के आई थी। बताया जा रहा था कि बिहार के हेल्थ डिपार्टमेंट में जो है टोटल नवंबर तक मिशन मोड के तहत पैंतालीस हज़ार पदों पर भर्ती होगी, जिसमें से बिहार एनएचएम की तरफ से तेरह हज़ार पदों पर संविदा पर भर्ती होगी। इसमें नई अपडेट आ चुकी है, भर्ती प्रक्रिया यहाँ पे शुरू हो चुकी है। इसके लिए ऑफिशियल जो है E-Tender Notice यहाँ पे राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार ने जो है जारी कर दिया है। आप लोगों को मैं इस नोटिस के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। बस मैंने आपको बता दिया है कि जो आपकी भर्ती प्रक्रिया है स्टार्ट हो चुकी है, इसके लिए नोटिस आ चुका है। तो ऊपर यहाँ पे देखिए, बिहार स्वास्थ्य विभाग भर्ती 2024। दोस्तों, बिहार के जो है स्वास्थ्य विभाग में पैंतालीस हज़ार से अधिक पदों पर, जिसमें nurse grade A, ANM, pharmacist, dresser, lab technician and various position पर संविदा और परमानेंट दोनों तरीके की वैकेंसी आ रही है। लेकिन जो अभी टेंडर निकाली गई है यह संविदा, संविदा भर्तियों के लिए निकाली है, यानी कि जो बिहार एनएचएम से तेरह हज़ार पदों पर वैकेंसी आ रही है और बोला गया था कि नवंबर तक जो है जो भर्ती प्रक्रिया है मिशन मोड के तहत सभी को जो है ज्वाइनिंग दी जाएगी, उसके लिए नोटिस आ चुकी है। वैसे इस नोटिस में बताया गया कि संविदा के आधार पर जो है राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार भर्ती करने वाली है, जिसके लिए एजेंसी का चयन किया जाना है। ये नहीं बताया है कि बिहार एनएचएम की वैकेंसी फिल करेंगे या फिर अन्य डिपार्टमेंट की वैकेंसी फिल करेंगे, लेकिन बताया गया है कि संविदा पर भर्ती आने वाली है, इसके लिए जो है E-Tender यहाँ पे निकाला गया है। साफ साफ नोटिस में जो है बता दिया गया है। तो बिल्कुल आज है पाँच सितंबर, वैसे तो एक सितंबर की डेट में नोटिस निकाला गया है, लेकिन आज है पाँच सितंबर। आज की डेट में जो है डिटेल्स में आपको जानकारी दे रहा हूँ। E-Tender बिल्कुल ऑफिशियल नोटिस आ चुकी है, नई भर्ती आ रही है, बड़ी खुशखबरी मिल चुकी है, भर्ती प्रक्रिया यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। चलिए दोस्तों, आपको लेके चलते हैं सबसे पहले न्यूज़पेपर की कटिंग पर, उसके बाद आपको लेके चलेंगे ऑफिशियल नोटिस पर। देखिए, मैं आपको बता दूं, यहाँ पे देखिए मैंने आपको पहले भी इन्फॉर्मेशन दिया था, 26 अगस्त 2024 को जो है ये इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही थी दैनिक जागरण के न्यूज़पेपर में। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत तेरह हज़ार पदों पर दीपावली तक नियुक्तियों का लक्ष्य यहाँ पर रखा गया है। राज्य ब्यूरो जागरण पटना से अपडेट निकल के आ रही है।
स्वास्थ्य विभाग के रिक्त पैंतालीस हज़ार पदों के अतिरिक्त सरकार राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत तेरह हज़ार पदों पर नियुक्तियां करेगी, जिसकी कवायद शुरू कर दी गई है। जून माह में स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे के स्तर पर समीक्षा और उनके दिए निर्देश के आलोक में विभाग ने जो है इस दिशा में कार्य प्रारंभ कर दिया है। संभावना जताई गई है कि अगले महीने तक रिक्तियों का आकलन कर बहाली संबंधी आदेश जारी कर देंगे। तो सितंबर है और सितंबर में देखोगे तो टेंडर प्रक्रिया यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। अभी मुझे लगता है, मैं आपको बता दूं, अभी जो है ये जो E-Tender Notice निकाला गया है यह बिहार एनएचएम के तहत वैकेंसी आएगी। अभी नंबर वन बिहार एनएचएम के तहत संविदा पर वैकेंसी आएगी और तेरह हज़ार से अधिक पदों पर वैकेंसी आएगी। इसके लिए टेंडर यहाँ पर निकाला गया है। अब इसमें देखोगे जो टेंडर निकाला गया है इसके तहत जो वैकेंसी आएगी बिहार एनएचएम से वैकेंसी आएगी। इसमें जो है आयुष डॉक्टर के जो है दो हज़ार सात सौ चौबीस वैकेंसी आएगी। सीएचओ की वैकेंसी आ चुकी है, पैंतालीस सौ पद है और मेडिकल ऑफिसर के सात सौ सत्तावन पदों पर वैकेंसी आएगी और स्टाफ नर्स के जो है पच्चीस सौ प्लस वैकेंसी आएगी और एएनएम के जो है बारह सौ उनतीस पद आएगी, लैब टेक्नीशियन के नौ सौ बयासी पद आएगी और लॉजिस्टिक मैनेजर के थर्टी एट और ऑप्थेल्मिक सहायक की जो है टू हंड्रेड ट्वेंटी वैकेंसी, प्रखंड स्वास्थ्य प्रबंधक के नाइन्टी सेवन और ब्लॉक अकाउंटेंट के थर्टी एट और प्रखंड अनुश्रवण सहायक के वन ट्वेंटी एट व प्रखंड सामुदायिक उत्प्रेरक के फिफ्टी फोर पद हैं। और अभी जो चलिए मैं आपको नोटिस दिखा देता हूँ, बाकी यहाँ पे सब कुछ आप लोग देख लेना। बिहार में जो है अलग-अलग न्यूज़पेपर के माध्यम से बताया गया था कि अलग से जो है बिहार एनएचएम से तेरह हज़ार पदों पर संविदा पर वैकेंसी आएगी। इसके लिए E-Tender Notice यहाँ पे आ चुका है। चलिए मैं आपको E-Tender Notice दिखा देता हूँ। देखिए प्यारे दोस्तों, E-Tender Notice जो है अलग-अलग न्यूज़पेपर में पब्लिश की गई है। अगर आप लोग देखना चाहते हो, Hindustan e paper Patna city एक सितंबर 2024 की डेट में देखोगे तो आपको जो है E-Tender Notice मिल जाएगी। साथ ही अगर आप लोग वेबसाइट पे जाना चाहते हो तो आपको जाना है राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार, राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार E-Tender Notice आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर भी मिल जाएगी। सब कुछ यहाँ पे मेंशन है। राज्य स्वास्थ्य समिति Bihar notice inviting tenders e tender NIT reference number पढ़ लेना, दो हज़ार चौबीस दो हज़ार पच्चीस, सब कुछ यहाँ पे मेंशन है। अभी मैं आपको इसे हिंदी में ट्रांसलेट करके एक बार प्रूफ के लिए मैं आपको जानकारी दे दूंगा कि जो नई वैकेंसी आ रही है संविदा पर, इसके लिए ही यहाँ पे ई टेंडर निकाला गया है। बाकी नीचे आप लोग ई टेंडर का जो है शेड्यूल यहाँ पे दिया गया है, शेड्यूल ऑफ इवेंट्स, तो इवेंट्स का यहाँ पे शेड्यूल दिया गया है, आप लोग पढ़ लीजिए। बिड सबमिशन स्टार्टिंग डेट दो सितंबर सुबह ग्यारह बजे, सुबह ग्यारह बजे दो सितंबर मंडे को जो है आप लोगों का बिड सबमिशन स्टार्टिंग डेट यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। बाकी last date and time for submission, online bidding documents की जो लास्ट डेट है यह दोस्तों अपलोड करने की जो लास्ट डेट है दो अक्टूबर 2024 है। Time date of opening of technical bid, technical bid opening की जो डेट है वो टाइम है तीन अक्टूबर सुबह ग्यारह बजे रखी गई है। और सबमिशन ऑफ ईएमडी एक अक्टूबर 2024 की डेट मेंशन है शाम को पाँच बजे तक।
बाकी जो प्री बिड मीटिंग है यह दोस्तों तेरह सितंबर 2024 को फ्राइडे को जो है सुबह साढ़े ग्यारह बजे आप लोगों का प्री बिड मीटिंग होगा। कहाँ पे होगा तो कॉन्फ्रेंस हॉल फोर्थ फ्लोर स्वास्थ्य भवन state health society Bihar Patna eight eight triple zero one four. तो देखिए प्री बिड मीटिंग की जो डेट है दोस्तों तेरह सितंबर 2024 फ्राइडे फ्राइडे सुबह ग्यारह बजे रखी गई है, कॉन्फ्रेंस हॉल में रखी गई है। इसके बाद जो ई टेंडर प्रक्रिया है लगभग लगभग तीन से पाँच अक्टूबर तक कंप्लीट हो जाएगी और इसके बाद आप लोगों का अक्टूबर के स्टार्टिंग में ही विज्ञापन आ जाएगा और नवंबर दिसंबर तक जो आपकी भर्ती प्रक्रिया है समाप्त हो जाएगी, जैसा कि न्यूज़पेपर में बताया गया था। क्लियर हो चुका है। ई टेंडर की नोटिस मैंने आपको दिखा दी है। चलिए इसका हिंदी ट्रांसलेट दिखा दूं, फिर आपको लेके चलेंगे ऑफिशियल वेबसाइट पर भी प्रूफ के लिए। देखिए दोस्तों, मैं आपको जानकारी के लिए बता रहा हूँ कि जो ई टेंडर निकाला गया है संविदा पर भर्ती के लिए निकाला गया है। यहाँ पे देखिए गूगल लेंस इंग्लिश हिंदी मैंने ट्रांसलेट कर लिया है आपके लिए। राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार, यहाँ पे देखिए निविदाएँ आमंत्रित करने हेतु सूचना, यानी कि निविदा ई निविदा एनआईटी संदर्भ संख्या तेरह पढ़ लेना। राज्य स्वास्थ्य society Bihar H S S B Patna e tendering के माध्यम से एक एजेंसी का चयन करना चाहता है भर्ती सेवाओं भर्ती सेवाएं प्रदान करने के लिए। आगे देखिए इंपॉर्टेंट है, एस एच एस बी कई रिक्त पदों पर भर्ती करने की योजना बना रहा है, यानी कि राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार जो है कई रिक्त पदों पर भर्ती करने की योजना बना रहा है, जो कि जो कि डी एच एस लेवल पर, राज्य लेवल पर, जिला लेवल पर और संविदा के आधार पर जो है भर्ती करने के लिए एच आर भर्ती एजेंसी का चयन करना चाहता है। बाकी आप लोग पढ़ लेना। बोला गया कि एक एजेंसी जो कि सर्वोत्तम उपलब्ध हो और अच्छी भर्ती प्रक्रिया हो, साथ ही निष्पक्ष भर्ती प्रक्रिया के तहत भर्ती कंप्लीट करके भर्ती कंप्लीट करे, इसके लिए जो है एक एजेंसी का चयन ये लोग करने वाले हैं। बाकी ये कुछ बेसिक डिटेल्स आप लोग पढ़ लेना, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए एक एक पॉइंट करके मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। ये आप लोग देख लेना। दो सितंबर से जो है आपकी बोली जमा करने की प्रारंभ तिथि ओपन हो चुकी है, ये सब कुछ पढ़ लेना। चलिए अब आपको लेके चलेंगे नोटिस पर। दोस्तों आपको जाना है गूगल पर, एस एच एस बिहार आपको सर्च करना है, state health society Bihar S H S Bihar, यहाँ पे टेंडर्स का ऑप्शन है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। बिल्कुल ऑफिशियली मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। यहाँ पे जैसे कि आप लोग देखो कि पेज अपडेट हो चुका है। दोस्तों इस ऑफिशियल पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग इस पेज पर आइए। स्टेट हेल्थ सोसाइटी बिहार, यहाँ पे देखिए टेंडर की अपडेट आ चुकी है। एक और टेंडर यहाँ पे निकाला गया है अभी की डेट में। बाकी नीचे आओगे टेंडर नंबर टू, यहाँ पे देखिए e tender N I T reference number thirteen, मैंने आपको बताया था ना रेफरेंस नंबर थर्टीन। और यहाँ पे देखिए बिड सबमिशन की जो डेट है दो सितंबर सुबह ग्यारह बजे है। प्री बिड मीटिंग की जो डेट है तेरह सितंबर दो हज़ार चौबीस फ्राइडे सुबह साढ़े ग्यारह बजे। और प्री बिड मीटिंग वेन्यू यहाँ पे सब कुछ जो मैंने आपको बताया था अभी नोटिस के बारे में, वही नोटिस वेबसाइट पर पब्लिश कर दिया गया है, यानी कि बिल्कुल ऑफिशियल नोटिस यहाँ पे जारी किया गया है और बिल्कुल ऑफिशियली जो है ई टेंडर यहाँ पे निकाला गया है। आप लोग देखिए वेबसाइट पर भी आ चुका है, राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार, ये आप लोग देख सकते हो। जो मैंने आपको नोटिस दिखाया है वही नोटिस बिल्कुल ऑफिशियली पब्लिश की गई है। तो मैं आपको बता दूं, अभी देखिए कितनी कितनी वैकेंसी आएगी, बिहार एनएचएम की वैकेंसी आएगी, इसके अलावा जो अलग डिपार्टमेंट है उसकी वैकेंसी आएगी, कौन कौन ये जो भर्ती संविदा पर करने वाले हैं अभी इसकी तो जानकारी नहीं है, लेकिन हंड्रेड परसेंट बिल्कुल कंफर्म हो चुका है कि बिहार एनएचएम के तहत तेरह हज़ार पदों पर जो वैकेंसी आ रही है, E-Tender Notice उसी के लिए यहाँ पे निकाला गया है, आप लोग देख सकते हो। तो बिहार में दोस्तों नई वैकेंसी आ रही है, अपडेट यहाँ पे मिल चुकी है। कैसा लगा अपडेट जरूर बताइएगा। दोस्तों मैंने नोटिस भी दिखा दिया है, न्यूज़पेपर की कटिंग दिखा दिया है, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके नोटिस दिखाया है, साथ ही न्यूज़पेपर का कटिंग दिखा दिया है। तो ए टू जेड सारी जानकारी मैंने आपको दिखा दिया है।